बिसम्मिल्ला रुर्प्मान रुरहीम स्लावालेकुम लास हम लोगों ने फाइनेंस के चप्टर नमबर 6 के 6.32 तक डिसकेशन कर ली थी तो इस वीडियो में हम 6.33 से ओनवर्ड जो है कुछ न्यू कोस्टन को डिसकस करेंगे ठीक है सबसे पहले डिसकस करते हैं 6.33 को एक्ज को इनवेस्ट किया, यरली हर साल 1000,000 रुपे जम्हा कर रहा रहा हूं तीन सालों के लिए यनि के साद के 77% मैं 100 परी raised कर रहा है फिर कह रहा है for the next two year अगले दो सालों में five percent compounded annually मुझे मिलेगा और पांच लाख रुपे पांच साल के आखिर में मुझे मिलेंगे then find the amount invested in last two years बताएं आखरी दो सालों में जिस साल में मुझे five percent interest मिलेगा बताएं आखरी दो सालों में पहले तीन साल तो हर साल हजार जार रुपे जमा कर रहे ना तो आखरी दो सालों में वह कितने पैसे जमा करवाए कि पांच साल बाद वह पांच लाख रुपे रिसीफ कर ठीक है तो इस question को समझने के लिए हम क्या करते हैं टाइम लाइन बना रेते हैं तो टाइम लाइन हेल्प करेगी question को solve करने में तो यह जो question में English लिक है इस सारी English को हम mathematical form में convert कर लेते हैं जीरो येर येर वन हो गया येर टू येर थ्री येर फॉर और येर फाइल ठीक है तो हमने 5,000,001 रुपे लिकी इन विए ठीक है और उसने का कि हर साल वो 1000,000 रुपे जमा करवा रहा है 1000,000 रुपे जमा करवा रहा है घीक है ये जो 1000,000 पे जमा करवा रहे है ये seven percent compounded annually फिर उसने पूछा है चोते साल बताएं क्या amount जमा करवा हूं और पांटु साल क्या amount जमा करां उसने यह पूछ लिया हमसे तो इसको एक्स कर लगते हैं ठीक है और इन दो सालों में जो रेट आफ इंटरस्ट वो कहा रहा है मिलेगा वह फाइफ परसेंट कंपाउंड़ एन्वली है ठीक है और यहां से हमें यह एक्स अमाउंट चाहिए ठीक है तो यह मेरी कुछ कहा उस्फिया चेह खिए तो पहले तीन साल में एन्वी टी लगाउंगा ठीक है तो यहां तक मेरा दोस्फिया पर दोसालों पर दूबारा सड़ाओंगा ए oynसे पर फॉर्मूला लगाएंगे ठीक है अब हम इसको स्टेब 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 कर सकते हैं लेकिन मेरी यादत होती है मैं हमेशे जिम्दी को असान करके चलता हूं बच्चों की तो इसको डिरेक्ट सॉल्व करूंगा इजी वे से ठीक है अच्छा लिए तो इसका मतलब वन प्लस आई टो रेस पावर एन माइनस वान अवर आई ठीक है यह फूचर वैल्यू का फॉर्मूला लगाएंगे ठीक है अच्छा लिए फूचर वैल्यू कितने फाइफ लैक तो यहां पर फाइफ लैक रूपीस पांस सालों में मुझे मिलिए पहले तीन सालों में रेगल जिन प्रसंत कि रि tidak सालों के लिए साथ परसंट मिलना है तो वन प्लस पॉइंट जीरो सवन तूरी एस पावर त्री तीन साले माइनस वन को रोओंगा पॉइंट जिरो सेवन यहां पर लिख मैं तो यह हमारे पास अनृट्य लागी यहां से लएकिए यहां तक यह इन तीन सालों की अन्यटी लगी लिए तो क्या करेंगा साथ ही मैं यहां पर कमपाउंडिंग लगा दोगी तो यह फाइव यां यह बन जाएंगे इस वन थाउजन के लिए ठीक है उसके बाद क्या करूँगा फर्दन अडिशन करूँगा प्लेस अब चोथे और पांचवे साल कौन सी अमाउंट जमा करवानी है वो पता नहीं उसको एक्स कर लेते हैं अब एक्स भी सेम अमाउंट होगी तो यहां पर अगेन दो सालों की अगे प्लस 0.05 दो सालों के लिए माइनेस वन 0.05 अब करना गया है इस सारे को कैलकुलेटर में पुट करूँगा इन सब को अपने कैलकुलेटर में पुट करना है और शिफ्ट सॉल प्रेस करके यह एक्स की अमाउंट आ जाएगी यहां से जो एक्स आएगा असल में वही आपकी लेकिन उसे फ्री हो जाती है ठीक है तो बस आगे काम से क्लिकुलेट करना मov l एक्जैक्ट आएगा अधर आ आएगाよね 242 242 173.45 ठीक है तो यह कल्कुलेटर से कल्कुलेट कर लेंगे तो इक जाक इंशाला यही आंसर आएगा ठीक है तो यह हमारा आंसर होगा ठीक है तो यह आंसर कहां पढ़ावाँ चकते हैं यह आंसर पढ़ागा 242 यह यह बीटा में पढ़ागा ठीक है तो बीटा विल बी अवर राइट आंसर तो यह तरीके से कुस्चन होगा इसको अगर आप लोगों से यह कल्कुलेटर से सॉल्व नहीं होगा तो मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा फिर मैं इसको सॉल्व अच्छा लिए नेक्स चलते है जनब 6.34 पर 6.34 एक्जैमिनर कह रहा है इफा परसन इन्वेस्ट फू मिलियन अगर एक परसन आज दो मिलियन इन्वेस्ट करता है और विद्रॉट 10 परसेंट एच मन्त और हर महीन ने उस दो मिलियन में से 10 परसेंट निकालता रहता है तैं इन्वेस्टमेंट बताओ कितने अरसे में उसकी इन्वेस्टमेंट खतम हो जाएगी दो मिलियन सारा के सारा वह बैंक्स या किसी कंपनी से विड्रॉव कर लेगा अच्छा इसकी उपर आप फॉर्मॉला भी लगा सकते हैं और इसको डिरेक्ट लॉजिकली भी कर सकते हैं कर या कि दूमीलियन आगर वहर मंथ टूमीलियन मेंसे 10 परसंट निकालता हैं तो वह वहर मेहिने 0.25ally प्लिडियो तो इसका मतलब दस महीनों में वो पूरे के पूरे दो मिलियन निकाल चुका होगा तो इसका जो राइट आंसर होगा वो टैन मन्थ होगा ठीक है 6.35 दिखते हैं रजा वांट टो सेव मनी ओवर और पीरिड ऑफ 10 जियर इन और तो मीड़ दी एक्सपेंस तो बी इंकर्ड उन हायर एजूकेशन ऑफिस संब और रजा चाहता है वो कुछ पैसे जमा करे दस सालों के लिए ताके वो अपने बचे की एजूकेशन के लिए पैस प्लेंड तो फिर्दर इन्वेस्ट ट्वेंटी थाउजन एड़ एंड आफ इच क्वार्टर और रजा ने कहा कि मैं बीस हजार रुपे हर क्वार्टर के एंड में यह अडीशनल जमा करूंगा यानि कि दो पेमेंट कर रहा है एक दो लाख रुपे की लंसम अमाउंट जम कि छे परसंट कंपाउंडिट क्वार्टर ली उसको इंटरस मिलेगा दस साल के आखर में बताएं रजा के पास कितने पैसे जमा हो जाएंगे ठीक है तो अगर इसकी टाइम लाइन बनाएं तो इसके टाइम लैन कुछ यह बनेगी एक्जामिनर जो पूछ रहा है आज जीर हर रुपे भी जमा पर और इस फ कब तक चलेगा यह फरी मन्थ हर ती inspires है और एक खिर्सरह कब तक चलेगा कौछ तस सालों तक चलेगा वो पूछ रहा के दस साल में रजfic के पास कितने पैसे जमा हो जाएंगे तो यां पर दो सृना रयुंए बिस लागी सिंगल पेमेंड ह देखा रहा है बीस बीस हजार हर quarter में regular equal payment है और rate of interest six percent compounding quarterly है तो यह जो बीस बीस हजार है इन बीस बीस हजार की जो है यह regular equal payment होने के वारे से इनकी एन्विटी बन रही है तो एन्विटी प्लस compounding दोनों के आंसर को जम्मा करूँगा तो मेरा answer आ जाएगा ठीक है अच्छा जी तो सबसे पहले compounding वाले को ले जाते हैं इसको डिरेक्ट भी कर सकते हैं वन बेवन भी कर सकते हैं मैं वन बेवन कर रहा हूं compounding का future value बें जाना तो formula क्या होगा present value two lakh rupees है ठीक है one plus zero point zero six rate of interest हो गया क्योंकि quarterly है तो divided by four करूँगा power में four into ten years है into ten कर दिया तो यहां से हमारे पास एक answer आ जागा ठीक है ठीक है ठीक है अच्छा जो भी answer आता है देख लेते हैं क्या answer आता है तो इसका answer आ जागा three six two eight zero three rounding करके zero four बन गया ठीक है अब चलते हैं एन्विटी डग गई एन्विटी डगाते हैं इन बीस बीस हजार की तो बीस बीस हजार की बनेंगी future value तो यह में पर आ रहा गया और one plus zero point zero six divided by four to raise power four into ten minus one zero point zero six divided by four ठीक है जना आप इसको सब को solve करें तो यह हमारे पास एन्विटी का answer आ जेगा ठीक है देख सेका answer आता है तो इसका answer आ गया हमारे पास one zero eight five three five eight three five eight three five eight ठीक है ठीक है अच्छा जी इन दोनों answers को जमा करते हैं ठीक है इस वाले answer को और इस वाले answer को दोनों का add करें हमारा final answer होगा ठीक है और final answer हमारे पास आ जाता है final answer हमारे पास आएगा one zero eight five one zero eight five three five eight plus three six two eight zero four तो answer आ गया one double four eight one six two answer आ गया one double four और eight one six two three answer होगा तो यह जो आलफा अंसर होगा ठीक है तो यह जो आलफा अंसर है इस आंसर विल बी कुरेक्ट यह इस तरह से question करेंगे अच्छा रियों नेक्स्सक्षिन देख सेंगे जनाब नेक्स्ट कोच्छन में वह कह रहा है कि यू आर गिवन सम आफ एन्विटी ड्यू कहता है सम आफ एन्विटी ड्यू दो लाक रुपे हैं तो सम आफ ओडिनरी एन्विटी बताएं ठीक है तो सिंपल सा सवाल है तो सम आफ एन्विटी ड्यू दिया हुआ ठीक है तो सम आफ एन्विटी ड्यू का फ्यूचर का फ्यूचर का फ्यूचर वेली को फॉर्मूला किया होता है तो फ्यूचर वेली इकॉल टू रेगुल ठीक है और रिटेम के वगते को अगर हम इस फॉर्मुले को गोर से देखे तो यह सारा यह तो अगर सो इस रेड़ किलर वाल वाले तो अगर इस इसमें जो इतना वाला हिस्सा है इतना वाला हिस्सा है तो यह तो और नरी अनुटी का फॉर्मुला ना इतो और यह अगर हम यह डियू रफ्रेक्टर निकाले थोड़ी देर के लिए इसका मतलब मुझे और यह चाहिए तो अगर इसको मैं थोड़ा सा संप्लीफाइब कर कि ऐनियू, सम और और, और फिर one plus i यह बन जाता है ठीक है तो सम और और अप और आवी है यह तो मेरे पास 2 लाख है ठीक है यह 2 लाख है और और मुझे सम और Aura 63 जाहिए तो one utos criticize है वह इस द्राइव कर लिए 1 pulex ऐ किछैने के लिए 12% मीन 0.12 कुट्थ इडिवाइड बाइद बाइब वई एड़िवाइड बाइड वाइड थो लेड़ डिवाइड वैड्वाइड वए वन प्लस पॉंट वाइन नविटिद वाइड थी का और जब आप इसको केल्कुलेट करेंगे तो आपके पास sum of ordinary annuity का answer आजएगा 194175 ठीक है इसको calculator से कर लिजएगा simple इन दोनों को आपको dy करना है तो आपका answer है 194175 194175 तो इसका जो right option होगा वो beta option is the right answer ठीक है दी अच्छा दी दो question नमारे पर रहे गी है 37 वाले question में वो कह रहा है कि two companies की investment है company A और company B की find the rate at which net present value both company will be safe ये question हमने पहले भी उपर solve किया हुआ है कि करना कैस्ट में net present value company A की equal कर देनी है net present value company B की ठीक है कि दोनों को क्या करना है calculator में values put करने के बाद उनका rate calculate कर लेना है और वो answer होगा ठीक है नहीं तो हमने पहले भी किया है खोश्व आप लोग ए question कर लेंगे ठीक है ये तो मैं design बना देता हूँ अपनी की present में लिखे है बन जेगी six one plus i to raise power minus one plus nine one plus i to raise power minus two plus twelve one plus i to raise power minus three ये company A की present value होगी ठीक है आप क्या करेंगे इसको equal करेंगे और company B की present में लिखेंगे लेक कॉमन लेने six one plus i to raise power minus one plus अर लेक कॉमन लिए यांसे तो बन जेगा seven point five क्या बन जेगा seven point five यांसे बन जेगा seven point five one plus i to raise power दूसरा साल है तो minus two plus eight point five into one plus i to raise power minus three plus nine one plus i to raise power minus four ठीक है तो सारी values को लिख ली अब इन सारी values को क्या करना है अपने calculator में put करना है तो calculator में put करके shift solve वले तरीके से तो आपका जो balance होगा वो rate of interest आज़ेगा ठीक है और यहां से जो rate of interest का answer आएगा वो आपका fifty four point six five percent यानि के चार्ल यांसर आएगा ठीक है अगें अगर यह आप लोगों से calculator से ना होगा तो कमेंट्स में मुझे बता जिजएगा फिर इंशाले से एक और इलाज बताऊंगा ठीक है अगर हो जाए तो यह लास्ट कोश्टन आफ दीड़े रिसेर्च फांडेशन वास इस्टैबलिश्ट बाइफ फाइफ लाग इन्वेस्टेट एड रेट पुट प्रवाइड रुपीस 20 थाउदन पेमेंट अड़ एड़ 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 फांडेशन ने एक फंड जारी किया ठीक है पांच लाग था और 20,000 पेमेंट हर साल के इंड में की जाएगी फॉर एवर हमेशा हमेशा के लिए अगर फॉर एवर आगया इसका मतलब यह प्रपैचिटी का कुश्चन आगए तो पांच लाकी इंवेस्मेंट के उपर हम क्या रेट आफ इंटरस्ट एंड करेंगे इसका मतलब यह लुआ तो पर पैचिटी पेज़ेंट वैली कि के थी का यहां फाइफ लाट पूट करते हैं अच्छा रेग्लर एक्षगल पैमन्ने हैं बीस हजार यह पर आ जगा बीस हजार आफ इंटरस्ट कितना मिलना है वह हमें फाइंट क्राइप इंटरस्ट क्या करना हमें ठीक है तो रेट आफ इंटरस्ट पाइंट करने के लिए यहां पर क्या करतेंगे आप लोग एक्सपूट कर दीज़ेगा तो क्या करें एक्स इधर आ जगा फाइफ लाक इधर आ जगा तो यह जो आपके पास एक्स यानि के जो आई निकलेगा जिए 0.04 डैट इस 4 परसेंट बनेग ठीक है इनको अच्छे से प्रैक्टिस कीज़ेगा बार बार कोशन कीज़ेगा अगर कोई प्रॉब्लम होई तो कुमेंट्स में मुझे बता दीज़ेगा ठीक है कुछ ना कुछ फाजबर इसको देख लेंगा तो ख्यार रिखेगा और दोस्तों से और अपने बाकी को झाल